अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to sweet and spicy. आज एक बग़ैर oil वाली रेसिपी बनाते हैं, gosht ka patla salan, जिसको मैंने सारे मसालों के साथ चढ़ा देना है और उसमें मुझे oil नहीं इस्तेमाल करना है। ये बहुत ही मज़ेदार है और बहुत ही सिंपल है। आज हम बनाते हैं gosht ka patla salan, जो कि बग़ैर oil के बनेगा। ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान है। इसको आपको भूनना नहीं है, इसको आप, इसमें आपको तेल नहीं डालना है। ये बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाएगा। इसके लिए मैंने half kg beef लिया हुआ है, आप mutton भी ले सकते हैं। और उसके बाद जो है उसमें कुछ मसाले मुझे डालना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक प्याज मीडियम साइज़ का वो स्लाइस करके लिया हुआ है और एक जो है दालचीनी का टुकड़ा है। टू टीस्पून जो है मैंने रेड चिली ली है, आप उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। वन टीस्पून जो है वो ginger garlic paste है, half tsp Jeera powder है, half tsp हल्दी है और half tsp धनिया पाउडर है। ये सारे मसाले जो है मुझे इस गोश्त में मिक्स करके इसको cooker में मुझे डाल देना है। सबसे पहले मैं cooker में ये गोश्त डाल दूंगी। मैंने इसको अच्छे से वॉश करके रख लिया है। उसके बाद मैं उसके अंदर ये प्याज और ये दालचीनी का टुकड़ा, अदरक लहसुन और ये सारे पाउडर्ड मसाले जो हैं वो डाल देना है। उसके बाद मुझे उसमें एक गिलास पानी डालना है। मैं हाफ ग्लास और डाल रही हूँ। गोश्त जो है वो पूरा तकरीबन डूब जाना चाहिए। ये जो है इसके अंदर डूब गया है, ये देखिए। अब इसको मुझे ढक्कन लगाकर बहुत ही स्लो आंच पर हाफ एन आवर के लिए पकाना है। आधा घंटा cooker में जो है गोश्त हमारा पक चुका है। अब मैं इसको खोल देती हूँ और इसके बाद जो है आप इसके अंदर देख सकते हैं ये गोश्त जो है तकरीबन पूरा गल चुका है। इसके अंदर अब मैंने Tomato डालना है। ये मैंने एक Tomato जो है वो स्लाइस कर लिया, बारीक बारीक स्लाइस किया है। ये Tomato मुझे उसके अंदर डाल देना है। Tomato के बाद जो है मुझे उसके अंदर दो Potato slice करके डालना है। मैंने ये दो Potato भी इसके अंदर मिक्स कर दिए और उसके बाद जो है इसको और पाँच से दस मिनट तक इसको पकाना है जब तक कि ये पोटैटोज़ गल ना जाए। मैं इसके अंदर salt ऐड कर दूंगी और अब इसको जो है मुझे ढक्कन लगाकर फिर से पकाना है पाँच से दस मिनट तक, जब तक कि ये आलू और Tomato गल ना जाए। अब जो ये हमारा गोश्त और आलू सब इसमें पक चुका है, मैं इसका ढक्कन खोल देती हूँ। जब इसका ढक्कन मैंने खोला, आप देख सकते हैं कि ये जो है gravy पूरी तैयार हो गई है। अब इसके अंदर मैं थोड़ा हरा धनिया डाल दूंगी। मैंने मुट्ठी भर हरा धनिया इसके अंदर डाल देना है। उसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
आप देख सकते हैं कि ये gosht ka salan जो है ये तैयार है बग़ैर ऑयल के। मैंने इसमें आलू ऐड किए थे, आप इसके अंदर भिंडी डाल सकते हैं, आप इसके अंदर कोई और दूसरे वेजिटेबल अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं, और अगर आपको कुछ नहीं भी डालना है तो आप सिर्फ gosht ka salan भी इसको रख सकते हैं। चूल्हे से उतारने से पहले जो है मुझे इसके अंदर half tsp garam masala powder डालना है और उसको मिक्स करके मुझे इसको चूल्हा बंद कर देना है और उसको मुझे सर्व करना है। Gosht ka patla salan खाने के लिए तैयार है। आप इसको सफ़ेद राइस के साथ खा सकते हैं, आप इसको naan के साथ खा सकते हैं, आप इसको जो ब्रून पाव होते हैं जो बॉम्बे में मिलते हैं आप उसके साथ खा सकते हैं, इवन आप इसको ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार होता है और ये बिल्कुल भी ऑयल के बग़ैर बना हुआ है। इसको आप घर पर ज़रूर बनाइए और ये कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए। रेसिपी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। ये gosht ka patla salan आपको कैसे लगा मुझे ज़रूर बताइए, कमेंट ज़रूर कीजिए। रेसिपी कैसी लगी कमेंट ज़रूर कीजिए। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Sweet & Spicy को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।